Hello friends, studywithtrust में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात करेंगे। आपने एक चीज़ हमेशा नोट की होगी कि जो बच्चे हैं वो फॉर्मल एजुकेशन में एंटर करने से पहले ही बहुत हद तक वो उस चीज़ के बारे में सीख जाते हैं। वो स्कूल में एंटर करने से पहले ही वो थोड़ा बहुत पढ़ने लिखने के बारे में जानने लगते हैं। तो आपने कभी इस बात पर गौर करने की कोशिश की है कि ये चीज़ें कैसे होती है, कैसे बच्चे पहले से ही पढ़ना लिखना थोड़ा बहुत सीख लेते हैं या उनका जो रुझान है वो एजुकेशन की तरफ होता है। तो आज हम इसी चीज़ की चर्चा करेंगे और इसी से रिलेटेड हमारा टॉपिक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Emergent Literacy, जिसको हम बोलते हैं आक्समिक साक्षरता। Language across the curriculum paper का ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। b.ed 2nd year में आपको ये एक, इस पेपर के एग्ज़ाम में डेफिनेटली देखने को मिलता ही मिलता है। तो आज इसी च-, इसी टॉपिक को हम बहुत अच्छे से पूरा डिटेल में जानेंगे, समझेंगे कि Emergent Literacy क्या होती है, इसका क्या रोल रहता है। तो शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। सबसे पहले हम जान लेते हैं Emergent Literacy के बारे में, जो आक्समिक साक्षरता है वो क्या होती है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि literacy क्या है। Literacy जैसा कि आप सब जानते होंगे वो एबिलिटी है जिसके वजह से हम जो रिटन वर्ड्स हैं या जो सिंबल्स हैं उनको समझ पाते हैं। Literacy is the ability to use and understand written words और सिंबल्स टू कम्युनिकेट। यानी कि जो चीज़ें लिखी हुई है, जो लिखे हुए शब्द है, जो लिखे हुए सिंबल्स हैं, उनको हम पढ़ और समझ सकें और उसके थ्रू हम क्या है कम्युनिकेशन या कम्युनिकेट कर पाएँ, उसको हम बोलते हैं literacy. तो अब बात आती है Emergent Literacy की। Emergent literacy has been defined as those behaviours shown by very young children as they begin to respond and approximate reading and writing acts. यानी कि जो Emergent Literacy है, ये जो यंग चिल्ड्रन होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, उनके वो बिहेवियर है जिससे वो ये चीज़ शो करते हैं कि वो रीडिंग और जो राइटिंग है उसके, उसको रिस्पॉन्स कैसे करते हैं। यानी कि फॉर्मल एजुकेशन से पहले ही जो उनकी एक एबिलिटी होती है जो रीडिंग और राइटिंग के प्रति, तो उस चीज़ को क्या बोला गया है, emergent literacy. Emergent literacy is the stage during which children learn crucial skill that lead to the writing and reading. यानी कि इसको सबसे बेस्ट हम इन वर्ड्स में डिफाइन कर सकते हैं Emergent Literacy को, कि ये बच्चों की वो एबिलिटी है या वो उनकी लाइफ का स्टेज है जिसमें वो ऐसे क्रूशियल स्किल्स सीखते हैं जो आगे उनकी जो रीडिंग और राइटिंग एबिलिटी है उसमें उनको हेल्प करते हैं, यानी कि इन्हेंस करने में हेल्प करते हैं एक तरीके से। यानी कि जो बच्चों में ऐसे स्किल जिसके थ्रू वो पढ़ना और लिखना सीखते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, आकस्मिक साक्षरता या Emergent Literacy. इसके बाद इससे रिलेटेड यहाँ पर एक ये डेफिनेशन है, ये किसी क्रिटिक की डेफिनेशन है। The reading and writing behaviour of young children that precede and develop into the conventional literacy, यानी कि रीडिंग और राइटिंग बिहेवियर बच्चों का जो आगे चलकर कन्वेंशनल literacy में डेवलप होना है उसी को हम क्या बोलते हैं, Emergent Literacy. इसके बाद हम आगे देखते हैं, ये जो चार्ट है इससे आपको समझ आ जाएगा Emergent Literacy. जैसे बच्चा है तो उस वो क्या है, स्कूल, होम और इन्वायरमेंट, ये तीन फैक्टर्स है उसके जो मतलब एजुकेशन में रोल प्ले करते हैं, उसकी literacy में रोल प्ले करते हैं। उसको जो नॉलेज है, नॉलेज में जो उसके स्किल्स और ट्रेनिंग या वोकेब वगैरह है, ये सारी की सारी चीज़ें मेन एलिमेंट होती है। ऐसे ही literacy की अगर हम बात करें तो उसमें जो उसका इन्फ्लुएंस जो चीज़ें करती है या फिर जो स्किल्स होते हैं उसके, या फिर जो चीज़ें वो एक्वायर करता है अपने इन्वायरमेंट से, ये सारी की सारी मिलकर उसकी क्या है, literacy को बनाती है। अब हम इस क्वेश्चन का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि जो Emergent Literacy है इसके मेन कंपोनेंट कौन-कौन से हैं। सबसे पहले आता है oral language development. This involves development of listening and speaking skill including vocab, syntax and comprehension. यानी कि जो ओरल लैंग्वेज डेवलपमेंट है ये Emergent Literacy आक्समिक साक्षरता का एक महत्वपूर्ण एक इसका फैक्टर है, इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है। इसमें क्या-क्या चीज़ें आ जाती है, जो बच्चे का लिसनिंग और स्पीकिंग स्किल है, इसके अलावा उसकी जो वोकेबलरी है, उसका जो सिंटैक्स या जो कॉम्प्रीहेंशन स्किल्स है, ये सारे के सारे ओरल लैंग्वेज डेवलपमेंट में आते हैं। Children learn to understand and produce spoken language which serves as the foundation for the literacy. तो ओरल लैंग्वेज की अगर मैं इसमें बात करूं तो ओरल स्पीच भी हम इसको बोल सकते हैं। A child can develop new vocabulary through the listening and speaking, यानी कि जो बच्चा है वो नई वोकेब है, वोकेबलरी है, वो डेवलप कर सकता है चीज़ों को सुनकर और ए, उनको बोलकर। तो ये चीज़ आती है ओरल स्पीच में, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, हमारा जो ओरल लैंग्वेज डेवलपमेंट है। इसका सेकंड जो कंपोनेंट है वो क्या होता है, phonological awareness. This refer to the ability to recognise and manipulate the sounds of language, यानी कि जो छोटा बच्चा होता है वो अलग-अलग साउंड को किस तरीके से रिकॉग्नाइज कर पाता है और उनको मैनिपुलेट कर पाता है, ये होती है उसकी फोनोलॉजिकल अवेयरनेस। ये भी एक Emergent Literacy का इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है। इसके बाद नेक्स्ट है print awareness.
Print awareness involve understanding that print carries meaning and recognise the forms and functions of the written language. यानी कि जब एक बच्चा इस चीज़ को समझ पाता है कि जो भी प्रिंटेड चीज़ें हैं उनका एक मीनिंग होता है और वो इन चीज़ों को क्या है रिकॉग्नाइज करने लगता है और इनके जो फंक्शंस हैं उनको समझ पाता है, तो ये होती है किसी भी बच्चे की प्रिंट अवेयरनेस। और ये भी हमारी जो emergent literacy है उसका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट माना गया है। Children, uh, children learn about letter, words, sentences and basic uh, conventions of print such as reading from uh, left to right and top to bottom. ये सारा का सारा जो प्रिंट अवेयरनेस है इसी में आ जाता है। नेक्स्ट कंपोनेंट है अल्फ़ाबेट नॉलेज। अल्फ़ाबेट नॉलेज जो प्रिंट अवेयरनेस है उसी से रिलेटेड है, यानी कि जो बच्चे हैं उनको जो अलग-अलग अल्फ़ाबेट्स हैं उनके बारे में जो उनको नॉलेज होती है उसी को हम बोलते हैं अल्फ़ाबेट नॉलेज। यानी कि वो जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अल्फ़ाबेट्स है उनमें क्या है एक तरीके से डिफरेंसेस है उनको भी वो रिकॉग्नाइज कर पाते हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें आती है। नेक्स्ट है story understanding and narrative skill, यानी कि एक बच्चा वो किसी भी चीज़ है उसके इवेंट्स को कैसे समझ पाता है, यानी कि जो जैसे स्टोरी के इवेंट होते हैं तो उनको कैसे समझ पाता है, और उसके जो नैरेटिव स्किल्स होते हैं यानी कि उसको सुनने के बाद उसको समझने के बाद वो उसको कितने किस मतलब तरीके से उसको नरेट कर पाता है, ये सारी की सारी चीज़ें भी क्या है जो स्टोरी अंडरस्टैंडिंग और नैरेटिव स्किल है इसमें आती है, और जो हमारी emergent literacy है उसका एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है वो बन जाती है। इसके बाद जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है interest in and motivation for literacy, यानी कि बच्चे का जो मोटिवेशन होता है चीज़ों को सीखने का, literacy का, वो भी इसका एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है वो माना गया है। तो इसके बाद ये नेक्स्ट स्लाइड है, इसमें ये, यही सारी चीज़ें जो अभी मैंने एक्सप्लेन किया इन्हीं को यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद हम नेक्स्ट हमारा जो इसी क्वेश्चन का टॉपिक है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ emergent literacy. जो आक्समिक साक्षरता होती है उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों ये चीज़ें इतनी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो सबसे पहला पॉइंट कहता है preparation for reading and writing. जो emergent literacy है वो किसी भी बच्चे को, किसी भी चाइल्ड को क्या करती है, जो उसका रीडिंग और जो राइटिंग है जो फॉर्मल एजुकेशन में होना है उसके लिए प्रिपेयर करती है। अगर उसमें emergent literacy डेवलप नहीं हुई तो उसको आगे चलकर फॉर्मल एजुकेशन में बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स है वो फेस करनी पड़ती है। और सेकंड इसका जो पॉइंट कहता है वो है लैंग्वेज डेवलपमेंट। Emergent literacy इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि लैंग्वेज डेवलपमेंट में इसका बहुत बड़ा रोल रहता है। जैसे अभी हमने इसके कंपोनेंट्स की बात की थी, जब हम कंपोनेंट्स की बात कर रहे थे तो उसमें print awareness, alphabetical awareness, phonological awareness, ये सारी चीज़ें आ रही थी। और ये सारे के सारे जो पॉइंट्स हैं ना, ये हमारे लैंग्वेज डेवलपमेंट में भी एक अपना रोल प्ले करते हैं, इसलिए भी इमरजेंट जो literacy है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। थर्ड पॉइंट कहता है critical thinking and problem solving. जो हमारी emergent literacy है वो बच्चों में जो क्रिटिकल थिंकिंग और उनका जो प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड है उसको डेवलप करने में भी हेल्प है वो करती है, क्योंकि जब बच्चा नई नई चीज़ें सीखता है उसमें प्रिंट अवेयरनेस आता है, स्टोरी टेलिंग और जो नैरेटिव स्किल्स आते हैं, ये सारे के सारे स्किल्स ऐसे होते हैं जो उसमें क्रिटिकल थिंकिंग भी डेवलप करते हैं और इसके साथ के साथ जो उसका प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड है उसको भी डेवलप करने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है सोशल एंड इमोशनल डेवलपमेंट, यानी कि emergent literacy है वो बच्चों में एक तरीके से जो सोशल और इमोशनल स्किल्स होती है वो भी डेवलप करती है। नेक्स्ट पॉइंट है creativity and imagination. Creativity and imagination, जब emergent literacy की बात करें तो बच्चों में जो क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन है वो डेफिनेटली डेवलप करती है, क्योंकि जब भी बच्चा कोई प्रिंटेड मटेरियल देखता है या नई चीज़ें सीखता है उसमें प्रिंट अवेयरनेस आती है या फोनोलॉजिकल अवेयरनेस आती है, तो ये सारी की सारी चीज़ें ऐसी होती है जो बच्चों को क्रिएटिव बनाती है और उनकी जो इमेजिनेशन पावर है उसको डेवलप करने में हेल्प करती है। तो ये पॉइंट भी हम इसकी इम्पोर्टेंस में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है life long learning. Emergent literacy है ये हमारी सबसे जो इनिशियल स्टेज है वहाँ पर शुरू होती है, यानी कि जब बच्चा बिल्कुल छोटा होता है वो फॉर्मल एजुकेशन अभी तक मतलब फॉर्मल एजुकेशन में उसने एंटर भी नहीं किया, उससे पहले भी उसको जो आ, सीखने को मिल मिल रहा है वो emergent literacy होती है। यानी कि इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं कि लाइफ लॉन्ग लर्निंग भी है ये। और नेक्स्ट पॉइंट है एकेडमिक अचीवमेंट्स, यानी कि जो हमारी एकेडमिक अचीवमेंट्स है उसको डेफिनेटली इन्हेंस करता है। और कल्चरल अवेयरनेस, ये पॉइंट भी हम इसके इम्पोर्टेंस है इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आता है पूरा मतलब जो 15 या 16 मार्क्स का आता है बड़ा क्वेश्चन, तो उसमें हमने ये सारे के सारे इंपॉर्टेंस के पॉइंट भी इसमें डेफिनेटली ऐड करने हैं। इसके बाद इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है इसी क्वेश्चन का वो है role of parent in emergent literacy, यानी कि जो आकस्मिक साक्षरता होती है उसको डेवलप करने में जो पेरेंट है उनका सबसे इम्पोर्टेंट रोल रहता है। तो वो किस तरीके से अपनी हेल्प कर सकते हैं या उनका क्या रोल है वो हम इन पॉइंट में समझ सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट कहता है creative creating a literacy rich environment, यानी कि वो अपने बच्चों को एक ऐसा इन्वायरमेंट ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाएँ जिसमें जो बच्चे हैं वो उनके लिटरेरी स्किल्स है वो डेवलप हो पाएँ। नेक्स्ट पॉइंट कहता है रीडिंग अलाउड। मान लो अगर कोई पेरेंट्स है वो छोटे बच्चों के सामने बैठकर पढ़ना चाहते हैं, चाहे कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं या कुछ भी स्टोरी या कुछ भी वो पढ़ रहे हैं, तो उनको ये चाहिए कि वो ऊँची आवाज़ में पढ़े जिससे सुनकर बच्चा भी क्या है मोटिवेट हो, उसकी मतलब क्यूरियोसिटी डेवलप हो, वो भी चीज़ों को सीखने की कोशिश करे।
नेक्स्ट पॉइंट कहता है इंगेजिंग इन कन्वर्सेशन, यानी कि जो मतलब यंग चिल्ड्रन होते हैं उनको कन्वर्सेशन में इंगेज करें ताकि वो ज़्यादा क्रिएटिव बन पाएँ और उनके जो स्किल्स है वो इन्हेंस हो पाएँ। नेक्स्ट पॉइंट कहता है सपोर्टिंग राइटिंग एंड ड्राइंग। जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो लिखना शुरू कर देते हैं पहले, या कुछ ड्रॉ करते हैं चीज़ें और जो चीज़ें देखते हैं उनको बनाने की कोशिश करते हैं, तो पेरेंट्स को चाहिए कि वो उनको सपोर्ट करें ताकि जो बच्चों में जो emergent literacy है वो डेवलप हो सके। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट कहता है वो है fostering a positive attitude toward literacy, यानी कि बच्चे हैं उनको वो टाइम टू टाइम मोटिवेट करते रहें, उनका जो पॉजिटिव एटीट्यूड है literacy के लिए वो चीज़ें पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों में डेवलप करें। तो इस तरीके से जो पेरेंट्स हैं उनका जो रोल है वो emergent literacy में देखने को मिल सकता है। तो ये था आज का हमारा क्वेश्चन जिसमें हमने जाना कि emergent literacy क्या होती है, इसके क्या-क्या कंपोनेंट है, ये क्यों इम्पोर्टेंट है और जो पेरेंट्स हैं उनका इसमें क्या रोल रहता है। अगर ये क्वेश्चन आता है तो हमें ये सारे के सारे पॉइंट इन्हीं स्टेप्स में लिखने हैं। सबसे पहले हम इसका इंट्रो देंगे, इंट्रो देने के बाद इसके कंपोनेंट्स आ गए, इसके बाद इसकी इम्पोर्टेंस आ गई और सबसे लास्ट में जो Role of parents है वो सारी चीज़ें इसमें हम ऐड कर देंगे।